अलो फ्रेंट्स मेरा नाम एनिल मालिव आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल दोस्तो आज को आज मैं आपको ऐसी ट्रिक पता हूँ जिससे आप किसी मोबाइल को हार्ड रिसेट कर सकते हो उसका अगर पैटल लॉक हो गया हो तो उसको बीना कम्पूटर की साथा से फ पैटल लॉक हो गया है तो इसको फॉर्मेट करके अनलॉक कर सकते हैं बिना किसी कम्पूटर की साहतर से बिना फ्लैसिंग की साहतर से यह ट्रिक सेम्संग मोबाइल में काम करेंगी इसके लिए इस वीडियो को पूरा देखना है वीडियो को पूरा देखने के बाद ही आप लॉक होगा नहीं और डाटा सब आपका डिलिट होगा तो इस वीडियो को पूरा देखना वीडियो अच्छा लगे तो लाइक चुरूर करना देखिए दोस्तों मेरा यह मुबाइल है अभी पैटर्न ट्राइक कर रहा हूं लेकिन इनकरेक्ट पैटर्न बता रहा है क्योंकि म अभी मुबाइल को हारी सेट करेंगे बिना किसी कंप्योंटर से अभी लॉक हो गया इह देखते है क्या ट्रिक हैं कैसे मुबाइल को अनलोग कर सकते है सबसे पहले मुबाइल को स्विच ऑप पर और पो अफ करते हैं tournaments कित करने के बाद किते यह किस प्रकार से अनलोग होता go power lock power off करने के बाद सबसे पहले स्का Olum key और Volume up key power key or home key नीनों?'2 जैसे यू पारो में इनों एवर को एक साथ में दपाएंगे सबस्ता साथ में दबाके रखिए जैसे Mitglान होता मोगा पार हम वाइब्डेट करेगा तो चैंसर लिखने बाद पौवर की को छोड़ देंगे और वॉलिम अप और होम की को दबा खेंगे फिर आपके बास एक एंडॉइड का लोगो आएगा इस लोगों आन बास बड़ की को छोड़ देंगे फिर पौ़र की दबाएंगे इसके बार NIGHT मैंडू ऐस लुख जाएगा उसमें इसाया रित्रान वाइंगा प्रीट पुरा ऑट हो रहा है इसोर देलेन रहो है इसके लिए द्यान रखेंगे लुख घू Кल मत करें रिंज च्वर नई तो आपका डाटर फिरमयट होगा इसकी बाद रिबूट फोन करेंगे यह मारा फॉन्ठ नरी स्टार्ट हो रहा है इस्टार्ट होने के फोन्ओन्ट जो राएं फe किसी भी Samsung में ट्रिक काम करेगा कोई भी Samsung हो अभी हमारा mobile स्टार्ट हो गया है अभी next पर click करेंगे next वापस click करेंगे अभी next next करते रहेंगे जैसे जैसे mobile में दिखाये जा रहा है solution जैसे जैसे वीडियो आगे बढ़ रहा है mobile unlock होता जा रहा है next करते रहेंगे skip करेंगे no करेंगे not now करेंगे फिर रपस आगे करेंगे आगे बढ़ेंगे skip करते रहेंगे सब next फिर नेक्स्ट यह finished अभी हमारा mobile unlock हो गया है बिना किसी computer की सायता से बिना flashing की हूए लेकिन इसमें data अपना delete हो गया है data को backup करना ज़रूर ही है अभी हमारा mobile unlock हो गया है